सेफ अली खान और करीना कपूर के बेटे तैमूर अली खान अपने जन्म से ही इंटरनेट सेंसिशन बने हुए हैं उनकी पॉपुलेटी बाकी स्टार किट से ज़ादा है हर कोई उनकी क्यूटनेस का दीवाना है मगर तैमूर को अपने मम्मी पापा से ज़ादा नैनी के साथ पॉट किया जाता है उनकी नैनी तैमूर को कभी गोध मिलिये तो कभी हाथ पकड़े कैमरे में क्याध होती है मगर क्या आप जानते हैं कि तैमूर की खिदमत के लिए नैनी को कितनी फीस मिलती है तो बता दे कि एक इंटर्वियू में करीना कपूर खान ने बताया कि वो तैमूर की केर टेकर को क्या सेलरी देती है करीना कपूर खान ने बेटे तैमूर की इसी नैनी की महीने की सेलरी का खुलासा करते हुए कहा कि तैमूर की केर टेकर की सेलरी प्रती महां एक लाख पचास हजार से जादा है जी हाँ, करीना तैमूर की नैनी को डेड़ लाख रुपई प्रती महीना सेलरी देती है ऐसा पहली बार नहीं है कि करीना से तैमूर की नैनी के बारे में सवाल किया गया हो पलकि इससे पहले भी साल 2019 में करीना से ये सवाल पूछा गया था जब करीना अरबास खान के शोब पिंच में गई थी तब एक फैन ने उनसे यही सवाल पूछा था अलाकि तब करीना ने जवाब देते हुए काहा था आपके बच्चे को खुश और सुरक्षित रखने का कोई मोल नहीं है जानकारी के लिए बता दें कि तैमूर की नैनी का नाम सावित्री है सावित्री जुहू इस्थित एक एजनसी के जरीए करीना के यान नौकरी करती है बात अकर मीडिया और फैंस दुआरा तैमूर को मिल रही अटेंशन की करें तो सैफ करीना इस बात से काफी परेशान है दोनों कई बार इस पर बात भी कर चुके हैं कि उन्हें ये सब बिलकुल पसंद नहीं है हाला कि सैफ इस बारे में मीडिया से साफ साफ भी कह चुके हैं कि तैमूर को इतनी पैपराजी अटेंशन पसंद नहीं है इसलिए बहतर हुगा कि उसे नॉर्मल रहने दिया जाए और इग्नूर किया जाए क्योंकि वो जब भी कैमरे को देखता है तो कहता है कि नो पिक्चर और परिशान होने लगता है उसे ज़्यादा ताम जाम पसंद नहीं है सैफ ने कहा लोग उसे देख कर खुश होते हैं और मुझे भी उसे देख काफी खुशी होती है क्योंकि वो एक क्यूट बच्चा है तो मैं समस्ता हूँ कि उसे लेकर ये लोगों का प्यार है लेकिन दुर्भागे से कभी-कभी पब्लिक प्लेसे या पिर जब वो स्कूल जाता है तब काफी क्राउड हो जाता है तो उससे परिशानिया होती है जैसे की हाल ही में एक वीडियो वाइरल हो रहा है जब सेफ करीना तैमूर के साथ एयरपोर्ट पर स्पॉट हुई तब फैंस की भीड फोटो खीचने के लिए लग गई और सभी बारी-बारी सेफ अली खान और करीना कपूर के साथ सेलफी लेने लग जाते हैं इस दोरान तैमूर अली खान ने पीछे पलट कर कैमरे में देखने की कोशिश की और मम्मा मम्मा कहकर अपनी मा को बुलाने लगे हाला कि बाद में सेफ अली खान उन्हें गोध में उठा कर आगे बढ़ जाते हैं लेकिन एक फैन लगातार सेफ की साथ साथ चल रहा था और लगातार सेलफी लिये जा रहा था बस फिर क्या था सेफ ने अपना आपा खो दिया और परिशान होकर सेलफी लेने वाले का हाथ गुस्ते में नीचे छटक दिया इसके बाद वो कार की तरफ निकल गए भाइस वीडियो को देख कर तो लोगों के अलग-अलग रियाक्शन आ रहे हैं लेकिन करीना सेफ की मीडिया और फैंस की दुआराई नाराजगी तो लाजमी है क्योंकि सभी पेरंट्स अपने बच्चों के साथ एक परसनल स्पेस चाहते हैं मगर आपकी इस बारे में क्या राए हैं हमें बताना ना भूले